हेलो बच्चों, welcome back. आज हम लेकर आए हैं Electromagnetic Induction का लेक्चर नंबर टू। लास्ट लेक्चर में हमने सीखा था Electromagnetic Induction की इंट्रोडक्शन और हम समझ के आए के आए थे कि मैग्नेटिक फ्लक्स क्या चीज़ होती है। मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होती है कि कितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एक लूप या एक कंडक्टर के थ्रू पास कर रही हैं। आज हम उसी मैग्नेटिक फ्लक्स को यूज़ कर कर फैराडे ने एक लॉ बनाया, सही है। फैराडे ने एक लॉ, एक के दो लॉज बनाए। तो उस लॉ बनाने के लिए फैराडे का क्या एक्सपेरिमेंट किया, फैराडे ने क्या एक्सपेरिमेंट किया और उस एक्सपेरिमेंट से कौन से दो लॉज उसने बनाए जो हमें Electromagnetic Induction में यूज होने वाले हैं, तो उसको हम आज करेंगे स्टार्ट। तो स्टार्ट करते हैं, पहले फैराडे का एक्सपेरिमेंट देखेंगे और फिर हम उसके लॉज समझेंगे, सही है। तुम्हें लॉज समझने ज़्यादा जरूरी है, बट वो लॉज आए कैसे ये समझना भी जरूरी है। तो फैराडे ने क्या एक्सपेरिमेंट किया तो उसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो फैराडे ने क्या किया बच्चों, फैराडे ने क्या किया, फैराडे ने एक ना कॉयल लिया, एक कॉयल लिया। ये कॉयल सर्कुलर हो सकता है, रेक्टेंगुलर हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है। इस कॉयल में से करंट चल रहा था, नहीं चल रहा, चलो करंट तो हमने चलाना ही है ना। एक कॉयल लिया, क्लोज्ड कॉयल, इसको यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया, इसको एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया मिस्टर फैराडे ने। ये अंदर क्रॉस, मतलब क्रॉस का क्या मतलब है कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो ऐसे अंदर की तरफ जा रही है, जूम ऐसे आर पार, इस बोर्ड के ऐसे बाहर से अंदर जा रही है। अगर डॉट होता तो अंदर से बाहर आ रही है। ये मैग्नेटिक फील्ड ऐसे सीधी जा रही है, जैसे जूम जूम जूम। अगर डॉट लगाता मैं तो मतलब वहां से ऐसे इधर को आती मैग्नेटिक फील्ड, ऐसे बाहर निकलती। तो ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में एक करंट, सॉरी, एक कंडक्टिंग कॉइल रख दिया। प्लेस्ड, पहला क्या किया, placed a closed coil in uniform magnetic field, constant magnetic field के अंदर उसने एक कॉइल रख दिया। कौन कैसा कॉइल, कंडक्टिंग कॉइल। कंडक्टिंग मतलब इसमें से करंट फ्लो कर सकता है। तो क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, इसमें से करंट फ्लो नहीं किया, कुछ भी नहीं हुआ है करंट। यार मैंने क्या किया, एक कॉइल लिया और रख दिया, उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर दी। तो कैसे, मैग्नेट रख दिया ना, कुछ भी नहीं हुआ, उस कॉइल में से करंट नहीं गया। तो उसने सोचा अच्छा नहीं गया तो हम क्या करें, तो हम कुछ और करते हैं, मज़ा नहीं आ रहा ज़िंदगी में, तो हम कुछ और क्या करते हैं। तो उसने बोला कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ना, इसको वेरी कर देते हैं, मैग्नेटिक फील्ड को वेरी कर देते हैं। कैसे वेरी कर सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड को? उसने क्या किया, मैग्नेटिक फील्ड कोई मैग्नेट बना रहा होगा, सोच के देखिए, ये मैग्नेटिक फील्ड कोई मैग्नेट बना रहा होगा, इसका नॉर्थ पोल जिसका साउथ पोल है ना, इधर भी होगा, मान लो कुछ भी हो सकता है, ये एक ही होगा।
तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड तो होगी ना, यहाँ से निकल रही होगी ऐसे, है ना, ऐसे जा रही है, इधर पड़ा होगा, तो ये मैग्नेटिक फील्ड इसी की है, किसी मैग्नेट की तो मैग्नेटिक फील्ड है, करंट तो है ही नहीं। तो इसने क्या किया, इस मैग्नेट को हिलाना शुरू कर दिया, इस मैग्नेट को मूव करना शुरू किया, वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड पैदा करी। वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड कैसे? अगर मैं इस मैग्नेट को दूर लेकर जाऊंगा, कल भी हमने बात करी थी, अगर मैं इस मैग्नेट को दूर लेकर जाऊंगा तो इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कम हो जाएगी, ऐसे, है ना, ऐसे हो जाएगी मैग्नेटिक फील्ड। अब इसमें से कम लाइंस पास करेंगी, जैसे इसको पास लेके आऊंगा तो इसमें से कॉइल में से ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पास कर रही हैं, समझ रहे हो ना। दूर जाओगे तो कम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, पास लेके आओगे तो ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, यानी कि कॉइल के आसपास वाली मैग्नेटिक फील्ड वेरी कर रही है, कॉइल के आसपास वाली मैग्नेटिक फील्ड वेरी कर रही है। तो जब ये वेरिंग मैग्नेट, और इसको कंटिन्यूसली हिलाते रहना, ऐसे वेरी करते रहना, ऐसा नहीं एक बार दूर ले गए छोड़ दिया, ऐसा नहीं करना कि मतलब यहाँ पड़ा था यहाँ लेके आया यहाँ छोड़ दिया, नहीं, छोड़ना नहीं है, कंटिन्यूसली इसकी मोशन करती रहेगी, कभी कम कभी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड कम, ज़्यादा कम, कंटिन्यूसली मूव करते रहना। मैग्नेटिक फील्ड चेंज होती, मैग्नेटिक फील्ड कंटिन्यूसली चेंज होती रहनी चाहिए, रुकना नहीं है कि एक बार दूर लेके रुक गए फिर रुक जाएगा काम, सही है। तो जब ऐसा किया तो उसने नोट किया कि ये जो कंडक्टिंग कॉइल था इसके अंदर एक ईएमएफ इंड्यूस हो गया, इसके अंदर क्या हुआ, एक ईएमएफ इंड्यूस हो गया, ईएमएफ इंड्यूस हो गया, समझे, पक्की बात, ठीक है जी। इसके बाद उसने क्या किया, इसने बाद, इसके बाद उसने क्या किया, अ, इसके बाद उसने क्या किया, थर्ड पॉइंट, अब उसने, अब उसने मैग्नेटिक फील्ड को कांस्टेंट रखा है। अब उसने क्या किया है, मैग्नेटिक फील्ड को अभी भी कांस्टेंट रखा, मतलब मैग्नेट को हिलाना बंद कर दिया। अब उसने क्या किया, मैग्नेट को हिलाना कर दिया बंद, मैग्नेट अपनी जगह पर ही पड़ा है, यानी कि magnetic field, magnetic field change नहीं हो रही, सही है। मैग्नेटिक फील्ड को कर दिया अब कांस्टेंट दोबारा, सही है जी। मैग्नेटिक फील्ड को कांस्टेंट कर, अच्छा एक और बात, ईएमएफ इंड्यूस होगा तो ईएमएफ इंड्यूस होने के कारण करंट भी इंड्यूस होगा। कब होगा, अगर कॉइल एक क्लोज लूप बनाता हुआ, ये बात याद रखना, अगर कॉइल एक क्लोज लूप बनाता हुआ तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा, ईएमएफ इंड्यूस होने के कारण करंट इंड्यूस होगा। देखो फैराडे ने ऐसा नहीं बोला कि करंट डायरेक्ट इंड्यूस हो जाएगा, इसको चेंज, उसने बोला ईएमएफ इंड्यूस होगा, ईएमएफ इंड्यूस होने के कारण करंट इंड्यूस हो रहा है। इस बात को याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब उसने अगली बार क्या किया कि ये मैग्नेट को मूव करना बंद कर दिया, मैग्नेट को मूव करना बंद कर दिया तो मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट हो गई। अब उसने क्या किया कि इसका एरिया बढ़ा दिया, किसका, इसका एरिया बढ़ा दिया, कॉइल का एरिया मान लो बढ़ा दिया। कॉइल का एरिया बढ़ाया तो क्या हुआ, कॉइल का एरिया बढ़ाने से कॉइल का एरिया चेंज कर दिया ना, वेरिंग एरिया कर दिया, कॉइल का एरिया वेरी कर दिया।
तो उसने देखा फिर ईएमएफ इंड्यूस हुआ, ईएमएफ इंड्यूस होने के कारण फिर करंट इंड्यूस हुआ, समझे। पहले उसने क्या किया, मैग्नेटिक फील्ड को वेरी किया तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस हुआ, ईएमएफ इंड्यूस होने के कारण करंट इंड्यूस हुआ। दूसरी बार उसने करके देखा मैग्नेटिक फील्ड को कांस्टेंट कर दिया, एरिया को चेंज कर दिया, वेरी कर रहा है एरिया को, एरिया कम ज्यादा कम ज्यादा कम ज्यादा होता जा रहा है, चेंज करते रहना कंटिन्यूसली। एक बात याद रखना, दोनों चीजों को कंटिन्यूसली चेंज करते रहना। जब ये चेंज करता रहा एरिया को मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट रखकर, तो भी इस लूप के अंदर एक ईएमएफ इंड्यूस हुआ और ईएमएफ इंड्यूस होने के बाद एक करंट भी इंड्यूस हुआ। सही है जी, सही है, दो बातें क्लियर। तीसरी बात, तीसरी मतलब चौथी बात, चौथी बार उसने क्या किया, अब उसने मैग्नेटिक फील्ड को भी कांस्टेंट रखा, यूनिफॉर्म रखा और, और, और एरिया को भी कांस्टेंट रखा। तीसरा काम उसने क्या किया, मैग्नेटिक फील्ड को भी कांस्टेंट रखा है, अब मैग्नेटिक फील्ड भी चेंज नहीं हो रही, एरिया भी चेंज नहीं कर रहा। अब उसने क्या किया, इस लूप को घुमा दिया, इस, इस लूप को, इस लूप को घुमा दिया, टर्न कर दिया, कंटिन्यूसली चेंज करता जा रहा है, कंटिन्यूसली चेंज करता जा रहा है। कैसे देखो, समझो कैसे, कैसे देखो, ये रहा लूप मान लो, ये तो, अ, सर्कुलर लूप है, मैं, अ, रेक्टेंगुलर लूप ले रहा हूँ। तो ये लूप था, इसमें से ऐसे मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रही थी, ऐसे आ रही थी, अंदर जा रही थी। इसका एरिया बढ़ाओ तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बढ़ रही थी। कभी कभी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को कम ज़्यादा कर रहा था मैग्नेट को आगे पीछे, तो फिर भी करंट इंड्यूस हुआ, इसका एरिया बढ़ाया तो भी करंट। अब उसने क्या किया, दोनों कांस्टेंट रखे, मैग्नेट कांस्टेंट रखा, इसका एरिया कांस्टेंट रखा। अब इसको, इसको ऐसे घुमाता जा रहा है, वो लूप को ऐसे घुमा रहा है, समझ रहे हो, लूप का एंगल बदल रहा है ऐसे, लूप का एंगल कंटिन्यूसली बदलता जा रहा है ऐसे। लूप ऐसे पड़ा था, अब ये ऐसे हो रहा है लूप कंटिन्यूसली, या इसको पूरा घुमा दो या इसको ऐसे ऐसे करके। तो लूप का मतलब ये जो थीटा था ये 90 था, अब थीटा चेंज हो रहा है, अब ये थीटा चेंज होने लग गया। यानी कि जब एंगल बदला उसने, उसने जब एंगल बदला यानी कि थीटा को वेरी किया, तब भी उसने देखा कि ईएमएफ इंड्यूस हुआ, उसके कारण करंट इंड्यूस हुआ। क्लियर है? ये चार चीजें करी उसने, पहले रखा कुछ नहीं हुआ, फिर मैग्नेटिक फील्ड वेरी करी तो देखा करंट ईएमएफ इंड्यूस हुआ, उसके कारण करंट इंड्यूस हुआ। फिर उसने क्या किया, मैग्नेटिक फील्ड को कांस्टेंट रखा, एरिया वेरी किया तो देखा ईएमएफ इंड्यूस हुआ, ईएमएफ के कारण करंट इंड्यूस हुआ। फिर उसने थीटा बदल दिया, फिर उसने थीटा चेंज कर दिया, दोनों को कांस्टेंट रखते हुए। तो इन तीनों को मिलाकर उसने एक बात बोली, इन तीनों बातों को मिलाकर उसने एक बात बोली कि अगर मैं, अगर हमने मैग्नेटिक फ्लक्स का फॉर्मूला पढ़ा था कि मैग्नेटिक फ्लक्स का फॉर्मूला क्या था, B A cos theta, B A cos theta. देखो यहाँ भी ये हुआ, पहले मैग्नेटिक फील्ड बढ़ाई, फिर ये बढ़ाई, फिर थीटा बदला इसने, इसलिए तो इन तीनों बातों से इसने ये फॉर्मूला प्रूव कर दिया, यानी कि बी ए और कॉस थीटा। यही तो पढ़ के आए ना मैग्नेटिक फ्लक्स में हम। देखो इसने बोला कि magnetic flux directly proportional B के, magnetic flux directly proportional A के, magnetic flux directly proportional theta के, तो यानी कि बी ए कॉस थीटा, जो कि हमने मैग्नेटिक फ्लक्स में ही पढ़ा था। तो फैराडे के एक्सपेरिमेंट से ये बात भी प्रूव हो गई। अब ये बात जब प्रूव होगी तो उसने कंक्लूजन दिया, यानी कि उसने दो लॉज दिए। जो, जो उसका फर्स्ट लॉ है, फर्स्ट लॉ ऑफ फैराडे, इसके बाद उसने क्या बोला? उसने बोला, फर्स्ट लॉ ऑफ फैराडे कहता है कि जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करोगे, उसने बोला कि यार अब हम ना मैग्नेटिक फील्ड, एरिया, थीटा को वेरी की बात नहीं करते, हम इन तीनों में से किसी को भी वेरी करेंगे तो मैग्नेटिक फ्लक्स वेरी होगा। तो उसने टर्म बात करी मैग्नेटिक फ्लक्स की, तो वो बोलता है कि यार एरिया, मैग्नेटिक फील्ड ऐसी बात मत करो तुम, तुम बात करो कि मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करेंगे। मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करने में इन तीनों में से कुछ भी चेंज हो सकता है, तो हम नहीं बता रहे क्या चेंज हो रहा है, हम तो जनरल फॉर्मूला बोल रहे हैं कि मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज कर दो। मैग्नेटिक फ्लक्स को जब जब तुम चेंज करोगे तब तब एक क्लोज्ड लूप के अंदर ईएमएफ इंड्यूस होगा, क्योंकि वो लूप क्लोज्ड है तो ईएमएफ इंड्यूस होने के कारण उसके अंदर एक करंट भी इंड्यूस हो जाएगा। ये है इसका फैराडे का फर्स्ट लॉ। लिखना चाहते हो तो लिख लो। फर्स्ट लॉ कहता है कि when magnetic flux, when magnetic flux is induced, sorry, magnetic flux is changed in a coil, magnetic flux is changed in a coil या conductor, an EMF is induced in the coil, in induced in the coil if, ध्यान से पढ़ना, if coil is a, अगर कॉयल क्लोज्ड लूप बनाता हुआ, याद रखना, अगर कॉयल क्लोज लूप बनाता होता हुआ तो उसके अंदर करंट भी इंड्यूस हो जाएगा, तो करंट भी इंड्यूस होगा। देखो ईएमएफ तो इंड्यूस होगा ही होगा, अगर वो क्लोज लूप हुआ, अगर वो क्लोज लूप हुआ तो उसमें करंट भी इंड्यूस होगा। तो इस, क्योंकि हमने क्लोज लूप लिया था तो उसमें करंट भी इंड्यूस हो रहा था, ओपन लूप लोगे तो नहीं होगा, सही है। तो ये फैराडे का फर्स्ट लॉ है। सिंपल भाषा में बोलता है अगर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज कर दो किसी कॉइल से के आसपास तो उसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस होगा। ईएमएफ इंड्यूस होने के बाद अगर वो लूप, अगर वो कॉइल क्लोज्ड हुआ तो उसके अंदर करंट भी इंड्यूस होगा। ये रहा फैराडे का फर्स्ट लॉ, ठीक है जी। अच्छा, मैं इसकी एक बात और भी, ये भी याद रखना, उसने बोला कि अगर, अगर लूप क्लोज्ड नहीं है, अगर लूप क्लोज्ड नहीं है और हम मैग्नेटिक फ्लक्स को वेरी भी कर रहे हैं, अगर लूप क्लोज्ड नहीं है और माने लूप ये रहा, लूप मतलब कोई भी कंडक्टर ऐसे सीधा है, क्लोज्ड नहीं है, क्लोज्ड नहीं है, और हमने इसके आसपास मैग्नेट को हिलाया है, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड चेंज हुई है, इसका मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हुआ होगा। मैग्नेटिक फ्लक्स वेरी है, लूप क्लोज्ड नहीं है या कंडक्टर क्लोज्ड नहीं है, तो क्या, क्या करंट इंड्यूस होगा?
नहीं होगा। चाहे मैग्नेटिक फ्लक्स वेरी भी कर रहे हो तो मैग्नेटिक फ्लक्स वेरी करने का मतलब बी ए थीटा किसी को भी वेरी कर दो तो मैग्नेटिक फ्लक्स वेरी होगा, तो करंट इंड्यूस नहीं होने वाला। ये बात याद रखना, क्लोज लूप बहुत जरूरी है। सही है जी, ठीक है। इसको समझते हैं, डिटेल में समझते हैं। देखो क्या होगा, देखो और, और क्या करना है हमने, हमने क्या करना है, हमने क्या करना है, मान लो एक लूप है मेरे पास, ये रहा, ये लूप बना दिया मैंने बड़ा सा, और इसके साथ एक गैल्वेनोमीटर लगा देते हैं। ना करंट देखेंगे कितना आएगा ना इसके अंदर। बंदा देखो ये गैल्वेनोमीटर बंद कर रहा होगा, इसके पास पड़ा है एक मैग्नेट, नॉर्थ और साउथ पोल, तो यहाँ से निकलेगी ऐसे जाएगी, यहाँ से निकलेगी ऐसे जाएगी, यहाँ से निकलेगी ऐसे जाएगी, यहाँ से निकलेगी ऐसे जाएगी ना। कैसे outside the magnet north to south चलती magnetic field lines, out, outside the magnet north to south चलती magnetic field lines, inside the magnet south से नॉर्थ चलती है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। सही है जी। तो यहाँ से ऐसे निकलती हुई तो हमें समझ में आया कि क्या होगा, यहाँ से इधर जाएँगी तो इधर चली जाएँगी। क्लियर है। तो जब मैं इसको हिलाऊँगा, जब मैं इसको कर कॉन्स्टेंटली मैग्नेटिक फील्ड को वेरी करूँगा, मैग्नेटिक फील्ड को क्या कर रहा हूँ वेरी, कैसे, इसको पास ले आया तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ गई, दूर ले गया तो कम होगी, पास दूर पास दूर करता जाऊँगा तो मैग्नेटिक फील्ड वेरी करती रहेगी। अब मैग्नेटिक फील्ड जब वेरी करेगी, मैग्नेटिक फील्ड जब वेरी करेगी तो क्या होगा, इसके अंदर एक ईएमएफ इंड्यूस होगा। किसके अंदर, इस, इस लूप के अंदर, क्योंकि ये लूप क्लोज्ड है, क्योंकि ये लूप क्लोज्ड है, लूप क्लोज होने के कारण इसके अंदर एक करंट भी आ जाए, कितना आएगा वो डिपेंड करता है मैग्नेटिक फील्ड कैसी है, और यहाँ से हम उस करंट की रीडिंग नोट कर सकते हैं। इस लूप के अंदर करंट दो भागने लग जाएगा। क्लियर है, ओके, ठीक है ना। अब आप कोई बोल रहा होगा सर कैसे हुआ, कैसे हुआ समझो कैसे हुआ। जब मैं इसको पास लेकर आया हूँ मैग्नेट, मैग्नेट को, मैग्नेट को पास लेकर आया हूँ तो जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकल रही हैं और जो यहाँ से पास हो रही, मान लो ये मैग्नेट यहाँ पड़ा था, पास आया तो इसके अंदर से इतनी मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकल रही है, एक दो तीन निकल रही है। कितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस लूप के अंदर से निकल रही हैं, तीन। पास लेकर इसको दूर ले गया मैं, दूर ले गया तो ये तीनों निकलनी बंद हो जाएँगी, तो मैग्नेटिक फ्लक्स कितना हो गया, अब जीरो हो गया। पहले तीन था जीरो हुआ, फिर पास लेकर आया फिर वन हुआ, फिर दो हुआ, फिर तीन हुआ, फिर दूर लेकर गया तो दो हुआ, फिर वन हुआ, zero. Continuously magnetic field lines की वैल्यू चेंज हो रही है, यानी कि मैग्नेटिक फ्लक्स की वैल्यू वेरी कर रही है। मैग्नेटिक फ्लक्स को वेरी करने से ही तो ईएमएफ इंड्यूस होना था, और क्योंकि ये क्लोज लूप है तो ईएमएफ इंड्यूस होने की वजह से करंट भी इंड्यूस हो जाएगा। सही है। दूसरी बात, दूसरी बात उसने क्या बोली कि जब हम, जब हम मैग्नेटिक फ्लक्स को, जब हम मैग्नेटिक फ्लक्स को वेरी करना वेरी करना बंद कर देंगे, बंद कर देंगे, मैग्नेटिक फ्लक्स को वेरी कर रहे, जैसे मैग्नेटिक फ्लक्स को वेरी कर रहे हैं, चेंज चेंज करते करते करते, और मैं रुक गया यहाँ जाकर, ऐसे चेंज किया, यहाँ पर था मैंने, मैंने बोला चेंज करके यहाँ ले गया और यहाँ स्टॉप कर दिया मैंने मैग्नेट को। अब मैग्नेट को नहीं हिला रहा, नहीं हिला रहा तो मैग्नेटिक फ्लक्स कंटिन्यूसली चेंज नहीं हो रही, तो इसके अंदर कोई भी ईएमएफ इंड्यूस होना बंद हो जाएगा। जब तक आप मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करते रहोगे तब तक ही ईएमएफ इंड्यूस होता रहेगा, रुक जाओगे तो ईएमएफ इंड्यूस होना बंद, करंट इंड्यूस होना बंद, समझे? कंटिन्यूसली करते रहना है, रुक जाओगे तो बंद, करते रहोगे तो फिर शुरू हो जाएगा। ये भी बोला फैराडेज के फर्स्ट लॉ ने। ओके, होपफुली समझ में आया होगा फैराडेज का फर्स्ट लॉ। अगले लेक्चर में हम करेंगे फैराडेज का सेकंड लॉ और कुछ इसके न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करेंगे इसी टॉपिक के ऊपर। तब तक आप पढ़ते रहिए, एंजॉय करिए। ऑल the very best बच्चों, बाय बाय।